नमस्कार, मैं रविंद्र कुमार। कक्षा 11 की लोक प्रशासन की किताब है और आज हम उसी का पहला अध्याय लोक प्रशासन का अर्थ, प्रकृति और कार्यक्षेत्र लेकर आए हैं। YouTube पर आपको बहुत से वीडियो मिलेंगे, लेकिन हमारे इस वीडियो में लोक प्रशासन के अर्थ को, उसकी प्रकृति को और कार्यक्षेत्र को बड़े ही सरल शब्दों में समझाया गया है। तो अर्थ से हम शुरू करेंगे। आधुनिक समय में लोक प्रशासन एक अलग अध्ययन विषय, टीचिंग सब्जेक्ट जिसको हम कहते हैं, एक अलग अध्ययन विषय बन गया है। लेकिन अध्ययन के एक अलग विषय के रूप में लोक प्रशासन का इतिहास ज्यादा पुराना नहीं। पहले इस विषय को राजनीतिक विज्ञान की एक शाखा या एक ब्रांच के रूप में पढ़ाया जाता था, या ये कह सकते हैं हम कि लोक प्रशासन को राजनीतिक विज्ञान में ही पढ़ाया जाता था। वुड्रो विल्सन वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने लोक प्रशासन को राजनीतिक विज्ञान से एक अलग विषय माना। अठारह सौ सतासी, 1887 में पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली मैगजीन का नाम है, तो पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली में द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नाम से उनका एक लेख प्रकाशित हुआ। इस लेख में उन्होंने लोक प्रशासन को राजनीतिक विज्ञान से अलग विषय माना, एक अलग सब्जेक्ट माना। उनका कहना था कि प्रशासन और राजनीति एक दूसरे से अलग-अलग हैं, प्रशासनिक सवाल राजनीतिक सवाल नहीं होते हैं। कहने का मतलब यह है कि प्रशासन में जो प्रश्न होते हैं वो राजनीति से नहीं मिलते। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वुड्रो विल्सन ने राजनीति प्रशासन द्विभाजन का सिद्धांत दिया। राजनीतिक प्रशासन द्विभाजन का अर्थ है कि दोनों को अलग-अलग विषय उन्होंने माना। इसलिए सबसे पहले अमेरिका में ही लोक प्रशासन को अध्ययन के एक अलग विषय के रूप में पढ़ाना शुरू किया गया। लोक प्रशासन को राजनीतिक विज्ञान से अलग करने में L D White, L D White की पुस्तक introduction to the study of public administration की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। यह पुस्तक 1926, 1926 में प्रकाशित हुई थी और इस पुस्तक में भी राजनीतिक प्रशासन द्विभाजन पर जोर दिया गया था, अर्थात राजनीति को, राजनीति और प्रशासन को अलग-अलग विषय माना गया था। इसी को हम कहते हैं राजनीतिक प्रशासन द्विभाजन। इस पुस्तक को लोक प्रशासन की पहली पाठ्य पुस्तक की मान्यता मिली हुई है। तो कई बार प्रश्न आ जाता है कि लोक प्रशासन की पहली पाठ्य पुस्तक कौन सी मानी जाती है, तो वो एल डी वाइट की introduction to the study of public administration है, जो 1926 में प्रकाशित हुई थी। वर्तमान समय में राज्य को जनता की भलाई के लिए सैकड़ों काम करने पड़ते हैं।
आज स्थिति यह है कि यदि जीवन के किसी भी क्षेत्र में कोई बाधा या रुकावट पैदा होती है तो लोग प्रशासन को दोष देते हैं। वास्तव में सरकार की गतिविधियों की सफलता और असफलता लोक प्रशासन पर ही निर्भर करती है। सरकार के बारे में लोगों के विचार चाहे कुछ भी हो, किसी प्रकार के हों, लेकिन सभी यह मानते हैं कि सरकार ने अपने कल्याण के लिए या सरकार से अपने कल्याण के लिए वे जिन कामों को करने की उम्मीद करते हैं उन्हें केवल प्रशासन के माध्यम से ही किया जा सकता है। और यही कारण है कि लोक प्रशासन को सभ्य समाज की प्रथम आवश्यकता या फिर हम कहें आधुनिक समाज का हृदय कहा जाता है। रिचर्ड वार्नर एक विद्वान हुए हैं, तो उन रिचर्ड वार्नर का कहना है कि यदि सरकार की एक इंजन के रूप में कल्पना की जाए, ध्यान से सुनिए इस बात को, यदि सरकार की एक इंजन के रूप में कल्पना की जाए तो लोक प्रशासन उन पहियों की तरह है जो इस इंजन को गति और इसकी परिक्रमा को निरंतर बनाए रखते हैं। यह पहिया जितना बड़ा और जितना तेजी से घूमता है, इसका प्रभाव भी उतना ही असरदार <clears throat> और चिरकालिक होता है। अतः लोक प्रशासन के महत्व के कारण यह जानना जरूरी हो जाता है कि लोक प्रशासन क्या है। तो लोक प्रशासन क्या है, इसके लिए हमें इसका अर्थ जानना पड़ेगा कि लोक प्रशासन का अर्थ क्या है। तो लोक प्रशासन का अर्थ जानने से पहले प्रशासन का अर्थ जानना बेहद जरूरी है। लोक प्रशासन का अर्थ तो हम बाद में जानेंगे, लेकिन पहले प्रशासन का अर्थ जानना बहुत जरूरी है। तो अगर प्रशासन की बात करें तो प्रशासन संस्कृत भाषा का शब्द है जो शासन में प्र उपसर्ग लगने से बना है। प्र जमा शासन यानी कि प्रशासन। तो प्र का अर्थ होता है उत्कृष्ट तरीके से या उत्कृष्ट रीति से। तो इस प्रकार प्रशासन का अर्थ हुआ उत्कृष्ट तरीके से शासन करना या उत्कृष्ट रीति से शासन करना। संस्कृत में या हिंदी में इसका अर्थ यह है। प्रशासन को यदि अंग्रेजी में बात करें तो प्रशासन को अंग्रेजी में एडमिनिस्ट्रेशन, एक बड़ा शब्द है administration, A D M I N I S T R A T I O N, administration कहते हैं। और जो एडमिनिस्ट्रेशन शब्द है वो दो शब्दों एड जमा मिनिस्ट्रियर से बना है, एड प्लस मिनिस्ट्रियर से बना है, जिसका अर्थ होता है टू लुक आफ्टर, अर्थात लोगों की देखभाल करना या लोगों की सेवा करना। दोबारा फिर मैं आपको बताता हूं कि एडमिनिस्ट्रेशन अंग्रेजी भाषा का शब्द है और एडमिनिस्ट्रेशन जो शब्द है वो दो शब्दों एड प्लस मिनिस्ट्रियर से बना है, जिसका अर्थ होता है लोगों की सेवा करना या फिर लोगों की देखभाल करना। अर्थात जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्तियों की भलाई के लिए कोई सेवा का काम करे, जैसे न्यायाधीश द्वारा न्याय करना, डॉक्टर द्वारा बीमार व्यक्ति को दवाई देना आदि, तो हम इसे एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। इस प्रकार, इसी प्रकार बात करें लोक प्रशासन की, तो लोक प्रशासन या अंग्रेजी में कहें Public Administration. लोक प्रशासन या Public Administration का अर्थ होता है पीपल टू लुक आफ्टर, अर्थात लोगों की देखभाल करना। और प्रशासन का यही काम है, लोगों की देखभाल करना या फिर लोगों की सेवा करना। लोक प्रशासन के अर्थ को इसकी परिभाषाओं के द्वारा अच्छी प्रकार से समझा जा सकता है। अलग-अलग विद्वानों ने लोक प्रशासन की अलग-अलग परिभाषाएं दी हैं। दो चार परिभाषाएं यहां आपके सामने हम रख रहे हैं। उसमें एक परिभाषा है प्रोफेसर एल डी वाइट के अनुसार। एल डी वाइट जो कहते हैं वो कहते हैं कि लोक प्रशासन में वे सभी क्रियाएं शामिल होती हैं, लोक प्रशासन में वे सभी क्रियाएं शामिल होती हैं जिनका उद्देश्य लोकनीति के लक्ष्य को प्राप्त करना और उसे लागू करना होता है। यानी कहने का मतलब है कि एल डी वाइट जो है वो लोक प्रशासन में वे सभी क्रियाएं, वे सभी काम शामिल करते हैं जो लोकनीति के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए की जाती हैं। एक और विद्वान है Luther Gulick. Luther Gulick Luther Gulick कहते हैं कि लोक प्रशासन प्रशासन विज्ञान का वह भाग है जिसका संबंध सरकार से होता है। लोक प्रशासन प्रशासन विज्ञान का वह भाग है जिसका संबंध सरकार से होता है और इसका मुख्य संबंध कार्यपालिका से होता है, जहां सरकार का काम होता है। तो इसका मतलब यह है कि लूथर गुलिक जो है वो लोक प्रशासन को सरकार के जो तीन अंग है, विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, उसमें से कार्यपालिका से संबंध वो करते हैं। एक और परिभाषा हम दे सकते हैं न्यूमैन, न्यूमैन के शब्दों में या न्यूमैन के अनुसार हम कहें, छोटा सा उन्होंने छोटी सी परिभाषा दी है, उसमें एक बड़ी बात बताई है कि लोक प्रशासन सीमित साधनों से उत्तम परिणाम उत्पन्न करने की कला है। लोक प्रशासन सीमित साधनों से उत्तम परिणाम उत्पन्न करने की कला है। एक और विद्वान हुए हैं पार्किंसन। पार्किंसन जो हैं वो लोक प्रशासन को एक अलग प्रकार से परिभाषित करते हैं। वो कहते हैं कि लोक प्रशासन शासकीय कार्यों को व्यवहारिक रूप देने वाला संगठन। दोबारा फिर रिपीट करते हैं, लोक प्रशासन शासकीय कार्यों को, सरकार शासकीय कार्यों का मतलब है सरकार के कामों को व्यवहारिक रूप देने वाला संगठन है, उनको प्रैक्टिकल में वो करने वाला संगठन है। तो इन परिभाषाओं का यदि ध्यान से अध्ययन करें हम, इन परिभाषाओं को, चारों जो परिभाषाएं हमने दी हैं, यदि इनको ध्यान से पढ़ें तो लोक प्रशासन की जो परिभाषाएं हैं उनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। कुछ विद्वान जैसे एल डी वाइट लोक प्रशासन का व्यापक अर्थ लेते हैं। उनके अनुसार सरकार की वे सभी गतिविधियां या सरकार की वे सभी क्रियाएं, फिर चाहे वो विधायी हो, कार्यपालिका की हो या न्यायिक हो, लोक प्रशासन में शामिल होती। वो सरकार के तीनों अंगों की जो गतिविधियां हैं उनको लोक प्रशासन में शामिल करते हैं एल डी वाइट।
और दूसरी ओर कुछ विद्वानों या फिर कुछ लेखकों ने, जिनमें हम लूथर ग्लिक को शामिल करते हैं, उनका कहना है कि लोक प्रशासन में सरकार की केवल कार्यपालिका शाखा के कामों को शामिल किया जाता है। तो लूथर ग्लिक जो है वो सरकार के कार्यपालिका संबंधित जो काम है उनको लोक प्रशासन में वो शामिल करते हैं। उनकी प्रकृति की अगर बात करें तो लोक प्रशासन की प्रकृति का अर्थ यह है कि प्रशासन में सरकार की कैसी क्रियाओं को शामिल किया जा सकता है। तो लोक प्रशासन की प्रकृति के बारे में दो प्रकार के दृष्टिकोण हैं। पहला है एकीकृत दृष्टिकोण और दूसरा है प्रबंधकीय दृष्टिकोण। दो दृष्टिकोण लोक प्रशासन में सरकार की कैसी क्रियाओं को शामिल किया जाए, इसका मतलब होता है लोक प्रशासन की प्रकृति। दो दृष्टिकोण उभर कर सामने आते हैं, एकीकृत दृष्टिकोण और प्रबंधकीय दृष्टिकोण। एल डी वाइट हुए हैं और एल डी वाइट इसमें जो एकीकृत दृष्टिकोण है, अगर हम इसको मानकर चलें तो एल डी वाइट, डिमोक और फिफनर जैसे विद्वान एकीकृत दृष्टिकोण के समर्थक हैं। इन विचारकों का कहना है कि सरकार की सभी गतिविधियां, फिर चाहे वे कार्यपालिका की हों, विधानपालिका की हों या न्यायपालिका की हों, सारी की सारी लोक प्रशासन में शामिल की जाती है। सरकार की सभी गतिविधियां, चाहे वो कार्यपालिका की हो, विधानपालिका की हो, कार्य न्यायपालिका की हो, सभी को लोक प्रशासन में शामिल किया जाता है। और एल डी वाइट ने तो कहा भी है कि लोक प्रशासन में वे सभी क्रियाएं शामिल होती हैं जिनका उद्देश्य लोकनीति के लक्ष्य को प्राप्त करना और उसे लागू करना होता है। इसी प्रकार लोक प्रशासन की प्रकृति के बारे में दूसरा दृष्टिकोण है प्रबंधकीय दृष्टिकोण। तो लूथर ग्लिक, हर्बर्ट साइमन जैसे विद्वान इस दृष्टिकोण के समर्थक हैं। इन विचारकों का कहना है कि केवल उन्हीं कामों, केवल उन्हीं लोगों के कामों को प्रशासन माना जाता है, कि केवल उन्हीं लोगों के कामों को प्रशासन माना जाता है जो अपने आप काम नहीं करते हैं बल्कि दूसरों से काम करवाते हैं। ये प्रबंधकीय दृष्टिकोण है। और ये क्या कहते हैं कि केवल उन्हीं लोगों के कामों को प्रशासन माना जाता है जो अपने आप काम नहीं करते हैं बल्कि दूसरों से काम करवाते हैं। वास्तव में एक प्रशासक वह अधिकारी होता है जो दूसरों के कामों का निर्देशन और निगरानी करके उनसे काम करवाता है। तो लूथर ग्लिक ने कहा भी है कि प्रशासन का काम कार्य करवाना और निर्धारित उद्देश्यों को पूरा करवाना है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि प्रबंधकीय दृष्टिकोण के समर्थक लोक प्रशासन में केवल कार्यपालिका के कामों, जो सरकार के तीन अंग है, विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, तो जो प्रबंधकीय दृष्टिकोण के जो समर्थक हैं वो लोक प्रशासन में केवल कार्यपालिका के कामों को शामिल करते हैं। यह दृष्टिकोण साधारण व्यक्ति के विचारों से भी मेल खाता है। यदि एक साधारण व्यक्ति से पूछा जाए कि प्रशासक किसे कहते हैं तो उसका उत्तर यही होगा कि प्रशासक उस व्यक्ति को कहते हैं जो ऊंचे पद पर बैठा होता है और जिसके नीचे बहुत सारे कर्मचारी काम करते हैं। यदि हम एक क्लर्क या टाइपिस्ट को उसके सामने प्रशासक कहें तो उसको बड़ा अजीब लगेगा। उसकी दिमाग में एक सीधी सी छवि होती है कि जो ऊंचे पद पर बैठा है और जिसके नीचे बहुत सारे कर्मचारी काम कर रहे हैं, वास्तव में वही प्रशासक है, वही एडमिनिस्ट्रेटर है। इसके बाद एक लोक प्रशासन का क्षेत्र हमारे पास रह जाता है। तीन बात इसमें हम कर रहे हैं। तो लोक प्रशासन के क्षेत्र क्या है, लोक प्रशासन का कार्य क्षेत्र क्या है? तो लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में विद्वानों में काफी मतभेद पाया जाता है। मतभेद कई बातों को लेकर है। एक बात यह है कि लोक प्रशासन में सरकार <clears throat> की प्रश्न आता है कि जिन बातों को लेकर मतभेद है लोक प्रशासन क्षेत्र के बारे में कि क्या लोक प्रशासन में सरकार के सभी कामों का अध्ययन किया जाता है। कुछ कहते हैं कि कौन से अंग के कौन से अंग के कामों का अध्ययन किया जाता है या सिर्फ लोक प्रशासन में सरकार के प्रबंधकीय कार्यों का अध्ययन किया जाता है। मतभेद इस बात को लेकर भी है कि क्या लोक प्रशासन केवल सरकारी नीतियों का क्रियान्वयन ही करता है, क्या सरकारी नीतियों को लागू ही करता है, या सरकारी नीतियों के निर्माण में भी कोई भूमिका निभाता है। तो मोटे तौर पर यह जो मतभेद है इसके आधार पर लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में चार दृष्टिकोण बने हैं। चारों का हम अलग-अलग प्रकार से अध्ययन करेंगे। एक है व्यापक दृष्टिकोण या जिसको हम कहें एकीकृत दृष्टिकोण, और दूसरा है संकुचित दृष्टिकोण या फिर प्रबंधकीय दृष्टिकोण, तीसरा दृष्टिकोण है पोस्ट कॉर्ब पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण, और चौथा दृष्टिकोण है लोक कल्याणकारी दृष्टिकोण। तो लोक प्रशासन के क्षेत्र को जानने के लिए इन चारों दृष्टिकोणों का अलग-अलग अध्ययन करना जरूरी है ताकि आप निर्धारित कर सके कि कौन से विद्वान कौन से दृष्टिकोण को मानते हैं। तो पहला जो है वो है व्यापक दृष्टिकोण या जिसको हम कहते हैं एकीकृत दृष्टिकोण। एल डी वाइट, विलोबी, निग्रो जैसे विद्वानों ने लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में व्यापक दृष्टिकोण अपनाया है। इस दृष्टिकोण के अनुसार लोक प्रशासन सरकार के तीनों अंगों विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका से संबंधित। सरकार के तीन अंग होते हैं, बारहवीं ग्यारहवीं क्लास वाले बच्चे को पता होगा, विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो ये जो विद्वान हुए हैं एल डी वाइट, विलोबी या निग्रो, ये कहते हैं कि जो लोक प्रशासन है वो सरकार के तीनों अंगों विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका से संबंधित है। इस दृष्टिकोण के विद्वानों का कहना है या इस दृष्टिकोण के विद्वानों का मानना है कि लोक प्रशासन के क्षेत्र में उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिनका उद्देश्य लोकनीति के लक्ष्य को प्राप्त करना या उसे लागू करना होता है। प्रोफेसर एल डी वाइट ने लोक प्रशासन के व्यापक दृष्टिकोण की परिभाषा इस प्रकार की है कि लोक प्रशासन में वे सभी क्रियाएं शामिल होती हैं जिनका उद्देश्य लोकनीति के लक्ष्य को प्राप्त करना या उसे लागू करना होता है। लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में निग्रो की व्याख्या अधिक व्यापक मानी जाती है। उन्होंने लोक प्रशासन के क्षेत्र की जो व्याख्या है वो इस प्रकार से की है। पहला वो कहते हैं कि लोक प्रशासन में कार्यपालिका, विधानपालिका और न्यायपालिका के परस्पर संबंध शामिल है, यानी कि वो तीनों बातों को, सरकार के तीनों अंगों को लोक प्रशासन में शामिल करते हैं। दूसरा वो कहते हैं कि लोक प्रशासन की लोक नीति के निर्माण में प्रमुख भूमिका होती है। हमारे पास एक प्रश्न उठा था कि क्या लोक प्रशासन नीतियों को लागू ही करता है या फिर नीति के निर्माण में भी कोई महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो यहाँ निग्रो साफ स्पष्ट करते हैं कि लोक प्रशासन की लोक नीति के निर्माण में भी प्रमुख भूमिका होती है और इस प्रकार यह राजनीतिक प्रक्रिया का अंश है। तो इस प्रकार से यह विधानपालिका वाले काम भी करता है। और तीसरा वो कहते हैं कि लोक प्रशासन समाज की सेवा करने के लिए लोगों से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है, यानी कि मेन जो लोक प्रशासन का काम है वो है जनता की सेवा करना। तो इस प्रकार वो एक व्यापक दृष्टिकोण लेकर चलते हैं। लोक प्रशासन के कार्यक्षेत्र के बारे में दूसरा दृष्टिकोण है संकुचित दृष्टिकोण, या फिर हम उसको कह सकते हैं प्रबंधकीय दृष्टिकोण। हर्बर्ट साइमन, लूथर गुलीक जैसे विद्वानों ने लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में संकुचित दृष्टिकोण अपनाया है। इस दृष्टिकोण के अनुसार लोक प्रशासन का संबंध सरकार की केवल कार्यपालिका शाखा से, सरकार की केवल कार्यपालिका शाखा से। हर्बर्ट साइमन ने लोक प्रशासन के संकुचित दृष्टिकोण की परिभाषा देते हुए कहा है कि लोक प्रशासन से अभिप्राय उन क्रियाओं से है जो केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों की कार्यपालिका शाखा द्वारा की जाती है। साफ स्पष्ट वो क्लियर करते हैं कि लोक प्रशासन से अभिप्राय उन क्रियाओं से, कौन सी, जो केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों की कार्यपालिका शाखा द्वारा की जाती है, यानी कि वो लोक प्रशासन के क्षेत्र को सिर्फ उन्हीं कामों तक सीमित करते हैं या सरकार के उन्हीं कामों तक सीमित करते हैं जो सरकार की कार्यपालिका शाखा द्वारा की जाती है। और एक तीसरा दृष्टिकोण है वो है पोस्ट कॉर्ब दृष्टिकोण। लूथर ग्लिक ने लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में post corb, P O S D C O R B, ध्यान से सुन लीजिए इसको, ये शब्द बना है post corb, P O S D C O R B शब्द दिया है उसने लूथर ग्लिक ने क्षेत्र के बारे में लोक प्रशासन के। उनका कहना है कि पोस्ट कॉर्ब शब्द के अंतर्गत लोक प्रशासन का सारा क्षेत्र आ जाता है। और यदि बात करें पोस्ट कॉर्ब शब्द की, P O S D C O R B, तो ये जो शब्द है वो अंग्रेजी के कुछ शब्दों के जो प्रथम अक्षर है, जो प्रथम लेटर है उनका, उनको मिलाने से बना है। बात करेंगे P O S D C O R B, तो पी से अगर हम स्टार्ट करें तो पी का मतलब है प्लानिंग, प्लानिंग मतलब योजना बनाना। योजना बनाने का मतलब है उन कामों की मोटी रूपरेखा तैयार करना जिनको किया जाना, जैसे क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, इसके बारे में पहले से निर्णय लेना ही नियोजन कहलाता है। तो पी का मतलब है प्लानिंग। ओ ओ का मतलब ओ फॉर ऑर्गेनाइजिंग, यानी कि संगठन बनाना। संगठन बनाने से अभिप्राय एक ऐसे ढांचे का निर्माण करना है जिसके द्वारा कार्यों को किया जाएगा। और तीसरे नंबर पर आता है S, P O S. S का मतलब है स्टाफिंग। स्टाफिंग का मतलब है कर्मचारियों की व्यवस्था करना। स्टाफिंग तो का अर्थ विभिन्न पदों के लिए विभिन्न व्यक्तियों को नियुक्त करने से या विभिन्न पदों पर विभिन्न व्यक्तियों को नियुक्त करना है। सिर्फ नियुक्त ही नहीं करना है बल्कि उनको उस कार्य का प्रशिक्षण देना भी है ताकि वो अपने काम को ठीक प्रकार से कर सके। और डी आता है, डी का मतलब है डायरेक्टिंग, निर्देश देना। निर्देश का मतलब होता है उच्च अधिकारी द्वारा नीचे के कर्मचारियों को उचित दिशा निर्देश देना ताकि वे अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। उसके बाद है सी। सी का मतलब है कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन का मतलब है समन्वय करना। समन्वय का अर्थ मतलब है कि समन्वय का अर्थ कामों में या कामों के विभिन्न भागों में एकरूपता स्थापित करना है। कामों के विभिन्न भागों में एकरूपता स्थापित करना है ताकि कामों में दोहरापन न आ सके। दोहरेपन का मतलब है कि एक ही काम को दो व्यक्ति ना करें, तो दोनों अलग-अलग काम करें। इसको कोऑर्डिनेशन, हिंदी में इसको समन्वय कहते हैं। और आर, आर का मतलब होता है रिपोर्टिंग या रिपोर्ट तैयार करना। रिपोर्ट का मतलब है कि कितना काम हुआ है, कितना धन खर्च हुआ है, कितना कार्य अभी बाकी है और बाकी काम पर कितना धन खर्च होगा, इसके बारे में एक रूपरेखा तैयार करना भी जरूरी है। उसी को कहते हैं रिपोर्ट करना। और बी, बी का मतलब है बजटिंग, बजट बनाना। बजट का मतलब है आय व्यय का सही सही विवरण तैयार करना कि इतनी आय हुई है और इतना खर्च हुआ है। इस प्रकार जो लूथर गुलिक है वो पोस्ट कॉर्ब शब्द देते हैं और ये कहते हैं कि पोस्ट कॉर्ब शब्द में लोक प्रशासन का सारा का सारा क्षेत्र आ जाता है। और चौथा दृष्टिकोण था लोक प्रशासन के कार्य क्षेत्र के बारे में कल्याणकारी दृष्टिकोण। तो ये है, कुछ विद्वानों ने लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में कल्याणकारी दृष्टिकोण भी दिया है। इसे आदर्शवादी दृष्टिकोण भी कहा जाता है। और इस दृष्टिकोण के जो समर्थक है उनका कहना है कि राज्य और लोक प्रशासन में ज्यादा अंतर नहीं। इस दृष्टिकोण के जो समर्थक है, राज्य और लोक प्रशासन में ज्यादा अंतर नहीं है। उनका कहना है कि वर्तमान समय में राज्य ने कल्याणकारी राज्य का रूप धारण कर लिया है और जिस प्रकार राज्य ने कल्याणकारी राज्य का रूप धारण कर लिया है उसी के अनुसार लोक प्रशासन ने भी कल्याणकारी प्रशासन का रूप धारण कर लिया। दोनों का उद्देश्य एक ही है और वो है जनता को सुखी बनाना। इसलिए इस दृष्टिकोण के अनुसार लोक प्रशासन का क्षेत्र जनता के हित में किए जाने वाले सभी या जनता के हित में किए जाने वाले सभी कामों तक फैला हुआ है। जो भी लोक लोक कल्याण से संबंधित जो भी कार्य हैं, वहां तक लोक प्रशासन का कार्य क्षेत्र फैला हुआ है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। ये जो नोट्स हैं इसका भी एक लिंक बनाकर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप इसमें से अच्छी प्रकार से पढ़ सकें। शेयर जरूर करें और अपने कमेंट्स जो है कैसा आपको लगा ये जरूर हमें बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।